हलो बच्चों, तो Magnetism and Matter का Lecture No.4 और आज हम पढ़ने जा रहें Phenomenos of Diamagnetism, Paramagnetism and Ferromagnetism की होता क्या है ये, कैसे होता है और साथी साथ हम आपको बताएंगे Properties of Diamagnetic Substance, Paramagnetic Substance and Ferromagnetic Substance बीच में कहीं Curies Law आएगा, वो भी आपको समझाएंगे, तो आज का थोरिटिकल लेक्चर होने वाला है, थोड़ी कहानिया होंगी और उसके बाद Properties होंगी, तो Properties को ध्यान से पढ़ना और याद कर लेना, ठीक है, वैसे तो हम इस तरह से पढ़ाएंगे कि अपने आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, नीचे कॉमेंट में मैंने लिंक दे दिया है, शुरू करें, चलिए, स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले पढ़ते हैं, डाया मैंगनीटी जम, क्या होता है, तो कहानी शुरू होने जा रही है, यह कहानी हमने प्रीवेस लेक्चर में भी बताई थ हमने फिर में लाता है कि एल्टान होता है, फिस से बना होता है, अग्ळसे प्रोटोन , नूट्रण है न, तो कई एल्टेम होता है 이제 क्या करते हैं, यह इल्क्रान होते हैं। वह क्या करते हैं। नूट्लिएस के अगला चक्कर काते रहते हैं अब जब यह electron ऐसे गूमेगा तो current बन जाएगा by motion of charge इसे क्या बनता है current अच्छा electron का motion ऐसे है तो current का motion उसके opposite direction में यह तो पड़ा ही होगा कि electron जिस direction में जाता है current उसके opposite अच्छा फिर आपने यह पड़ा है कि अगर आपके पास कोई current loop हो कोई current loop हो तो वो कैसे behave करता है magnetic dipole के जैसा current loop का magnetic moment होता था ना current loop current loop के पास क्या होता है magnetic moment अब जिस चीज के पास magnetic moment हो कैसे behave करेगा magnetic dipole की था अब इस magnetic moment का direction याद है कैसे निकलते थे अपने right hand की fingers को curl करो in the direction of current assets के जिदर थंब जाए जिदर थंब जाए that is the direction of magnetic moment है यह है यह है यह है यह दिख रहा है और क्छा और क्छा और क्छा और मैगनेटिक मोमेंट का direction south pole से north pole ठीक अब एक electron नहीं है atom के अंदर कई electron है सब का अपना-अपना मैगनेटिक मोमेंट है सब मैगनेटिक डाइपोल बना रहे हैं अब थीज मैगनेटिक मोमेंट थीज मैगनेटिक मोमेंट्स of electron are majorly responsible for magnetic moment of atom atom का जो मैगनेटिक मोमेंट है बेसिकली यहीं से आता है और भी कुछ factors है पिछले लेक्चर में बताया था बड़ वो बहुत छोटे factors होते इतना contribute नहीं करते हैं नूकलियस का भी magnetic moment होता है एलेक्ट्रोन के spin की वज़ा से भी magnetic moment होता है यह तो क्या चक्कर लगा रहा है अपनी जगे पर घुमता भी रहता है spin उसकी वज़े से भी magnetic moment है पर वो सब contribute नहीं करता है यह जो magnetic moment मनना एक electron दो electron दस electron जितने भी atom के अंदर हैं सभी magnetic moment को जोड़ो तो मिलेगा आपको magnetic moment of atom अब देखो किसी खास case में ऐसा भी हो सकता है किसी खास case में ऐसा भी हो सकता है the net magnetic moment of all electrons in an atom adds up to 0 किसी का ऐसा सीधा हुआ, किसी का उल्टा हुआ, किसी का राइट में हुआ, किसी का लेफ्ट में हुआ सभ जोड़ जा के क्या हो गया? 0 हमेशन होगा चरूरी नहीं किसी किसी case में हो सकता है the net magnetic moment of all electrons in an atom adds up to 0 यानि इस time atom का magnetic moment 0 इस case में magnetic moment of atom is 0 ऐसे substances, जिनके हर atom का magnetic moment जीयो हो उनको हम बोलते हैं, dia magnetic substance और इस phenomenon को बोलेंगे, dia magnetism ठीक है, clear हो गया? यह जो phenomenon है समझ में आया, atom के अंदर क्या है? electron, electron इसकी वैसे current, current की वज़े से magnetic moment पचक अब ऐसे कई electron सबका magnetic moment, सबके magnetic moment को जोड़ोगे तो atom का magnetic moment, अगर जोडने पर magnetic moment 0 तो atom का magnetic moment 0 हम बोलते हैं, यहां पर there is no atomic dipole अगर जोड़ के 0 ना आता, तो atom भी dipole जैसा भी है करता मालों सबको जोड़ के, एक ऐसा होता है, एक ऐसा होता है, एक ऐसा होता है तो जोड़ जाड़ के ऐसा आता तो यह हम बोलते हैं, क्या बन गया? atomic dipole पर इस case में there is no atomic dipole इस phenomenon को हम बोलते हैं इस phenomenon is called diamagnetism और जो substances इसको दिखाते हैं, यह phenomenon करते हैं उनको हम बोलते हैं, diamagnetic substance substance जो दिखाते हैं उसको diamagnetic substance अपनी भाशा में जो चाहो लिख लेना diamagnetic material या diamagnetic substance इनका जो example हो जागा है, इनका example ले लिया जाए example as a substance का इसका example आपके पास सबसे पहले हो गया nitrogen add stp और इसका example हो गया water और इसका example हो गया NaCl और इसका example हो गया copper धेवर element आपको मिल जाएंगे element भी और compound भी आपको मिल जाएंगे जो diamagnetic हैं ठीक है पहले note करें इतना क्या बात हुई? ऐसे element जिनके atom का magnetic movement 0 है क्योंकि उनके electron का magnetic movement 0 है एक electron का है दूसरे का भी है क्या हो रहा है दूसरे को cancel कर रहा है जैसे देख लो helium helium to electronic configuration 1 is 2 खचर एक ने दूसरे को cancel कर दिया वैसे बहुत उपर उपर से बात की है quantum mechanics में और अंदर जाते हैं इसलिए chemistry में आप बोलते हो कि जहां paired electron है वो diamagnetic आज उसकी बात ने करनी chemistry की बोलते हो ना paired electron diamagnetic है इक में दूसरे को मार दिया बोलते हो ना चलिए नोट किया इतना नोट किया इतना छापा मिटारे आज यह करना है छपना है मिटारना है फिर आगे बढ़ना है इतनी बात clear हो गई चलिए यह मिटारे यानि अगर ऐसे substances का हम एक portion बनाएं तो ऐसा बना सकते हैं अचलिए क्या राटकम सना अंदर कोई डाइपोल नहीं ये देरिस इतना नोट किया पिटारे अब बात आती है कि हम जब इस पे external magnetic field लगाएंगे तो यह कैसे behave करेंगे सुनने में आता है कि यह फुरा सा repair होते है external magnetic field जाओ देखने on application of sorry it's application on application of external magnetic field external magnetic field dear students on application of external magnetic field इनको external magnetic field किसी भी sample लगाने पर दो फिनॉमना होता है पहिला atomic dipoles कि अलाइन कि विद्ध magnetic field ठीक है atomic जो डाइपोल होते हैं magnetic field की हां में हां मिलाते हैं वो बोलते हैं हां बोलते हैं हां समझ गया मेंखनाे मैंखनी प्रहसे चलो डाइपोल करते हैं हैं इन से चलो और लगता छर्णा बेदिक प्रट गता खना है अलेट्स क्ल समॉनल में अरे क्या होता है डाइपोल के सात हो जाता है । यहीव होता है में म्ल रखो मैं इंडिया के साथ na क्या होता है। दूसरा फिनामा क्या होता है, there is induced, there occurs induced dipoles in substance, in any substance, चाहे diamagnetic हो, चाहे पहरा हो, चाहे पहरो, there occurs induced dipoles in any substance on applying external magnetic field, हाथ देच चला ही है, आज कहानी है कुई, on applying external magnetic field, these induced dipoles, induced dipoles, induced dipoles, induced dipoles, opposes the external field, ये क्या बात होई, अरे ये lens law, अब ये lens law क्या है, electromagnetic induction में आप पढ़ेंगे lens law, ठीक है, वैसे तो मैं ये lecture electromagnetic induction के बाद ही shoot कर रहा हूँ, पर क्या पता जो sequence उसके हिसाब से, क्या होता है, यार देखो external magnetic field आई, उसकी वज़े से इसके बदर induced dipoles, बने, अब lens law ये कहता है, कि जो induced के वज़े से चीज होती है, जो भी induced के वज़े से जो भी चीज बनती है, वो oppose करती है, ये the cause of producing it, मैंने बताया थे न, sun kills father, lens law, sun kills father, जिसने इसको बनाया, ये उसी को मारने पे उतारू हो गए, किसी भी substance के अंदर, जब आप उसको magnetic field में रखोगे, तो induced dipoles बनते हैं अटम में, और वो induced dipoles, external magnetic field को oppose करते हैं, जिससे बने हैं, उसी को oppose करने लगते हैं, बड़ ये induction is very small, कम होता है, इसका जो effect है, वो बहुत कम होता है, इसका effect ज्यादा होता है, पहले वाले का, ये more effective phenomenon, ये less effect, आपने कोई magnetic field लगाई, तो अंदर एक dipoles बना, जो उसी magnetic field को oppose करने लगेगा, होता सब में हैं, अब अगर हम डाया-magnetic substance की थोरी सी आप से बात करें, थोरी सी बात, डाया-magnetic substance की हम आप से करें, तो डाया-magnetic substance की लिए बताओ, quantum by one तो useless है, atomic dipoles को ही ने use के है, उसमें सिर्फ second वाला phenomenon होगा, ये तो होगा है, है न, there are, कितनी कहान लिखूँ, there are no atomic dipoles, hence, first is useless, सिर्फ second होगा, only second occurs, external magnetic field लगाने पे, डाया-magnetic substance में क्या होगा, उसके अंदर dipole बनेंगे, induced dipole, जो कि external magnetic field को oppose करेंगे, थोड़ा सा में बना दे रहाँ, diagram, मानलो, external magnetic field ऐसे लगाई है हमने, ठीकि अभी field lines के ध्यान में देना, field lines अभी सिखाएंगे, फिर से बोल रहा हूँ, अभी field lines के ध्यान में देना, field lines सिखाएंगे, मानलो, ये external magnetic field है, तो इसके अंदर क्या होगा, कुछ atoms होते हैं, वो induced dipole बना लेंगे, छोटा छोटा, बहुत जादा नी, थोड़ा सा, और वो induced dipole क्या करेगा, इस external को oppose करेगा, इसके opposite direction, अब ये ऐसा होगा, तो बताओ, ये magnetic field में attract होंगे कि repel होंगे, रिपेल होंगे, oppose करने लगें, तो रिपेल होंगे, and hence, they are, अब यहां वर्ड पे जहां देना, weakly repel in external magnetic field, weakly repel होते हैं, क्योंकि फिनोमना मैंने बता है, वो छोटा है ये वाला, ये induced magnetism है, बहुत जादा नहीं होती, सिवाए कुछ substances में, कहीं-कहीं बहुत जादा है, superconductor में बहुत heavy हो जाती है, बहुत heavy, superconductor में यहां से माल लो, तो उन्हें 10 tesla की external magnetic field लगाई, तो अंदर minus 10 tesla बच जाएगी, इसकी just opposite, superconductor में, वहां बहुत खतरनाग फिनोमना है, तो वह strongly repel होते हैं, strongly repel, बड़ेर फिनोमना है, 99% case में क्या होता है, बहुत छोट ऐसा induction होता है, sub में होता है, paramagnetic, diamagnetic, ferromagnetic, papa, cha-cha, sub में होता है, टेक है, इसकी वज़े से एक opposite magnetic field बनाएंगे, कि यह dipole भी क्या बनाएंगे, और वह magnetic field इसको oppose करेगी तो repulsion होगा, पर कैसा, कैसा weekly repel, थोड़ा सा repulsion होगा, note करें, इसको फिर properties पर आते हैं, properties में इनी point को उठाएंगे, लिखेंगे और कुछ नहीं बातें बताएंगे, ठीक है, मजा आ रहा है, समझ में आ रहा है, हाँ, समझ में तो आ रहा है, बिटारें, pause करें चापो जल्दी ज़े, चापो, फिर आगे लिखें, देखें, pause करें नोट कर लो, नेक्स टी लगाओ, properties of diamagnetic substances, very very important, properties of diamagnetic substances, properties of diamagnetic substances, properties of diamagnetic substances, ठीक है, चल्दी जल्दी रिखें है, first property, there are no atomic dipoles, इसका मतल समझ गए, है, net magnetic moment of each atom is zero, दिखाई कर रहा है नहीं, सब गोर्ट के छोटा-छोटा, दे आर, वीकली रिपेल्ड, वीकली रिपेल्ड, वीकली रिपेल्ड, इन एक्स्टर्नल मैगनेटिक फील्ड, most of the time, वीकली रिपेली होते हैं, कुछ exceptional case होंने बताते हैं, 3rd, अब बात करते हैं, magnetic suspectability की, याद है, magnetic suspectability, याद है, इसके बारे में जीटा, जीटा क्या होता था याद है, अरे जीटा ऐसे होता था, यहाँ लेको, और में डार देंगे, I is equals to जीटा H, यह क्या था, यह था magnetization, की अंदर कितना magnetization हुआ, और H होता है, magnetizing field, जो magnetize कर रही है, यह external, यह internal, नहीं समझे, H क्या है, कितना magnetize कर रही है, I, कितना magnetize हुआ, एक बात बताओ, I, H के साथ होगा, की opposite होगा, opposite होगा, यह जीटा को constant है, magnetic suspect है, यह constant है, फिर से, H क्या है, जो magnetize कर रही है, वो field, जो magnetize कर रही है, वो field, I क्या है, कितना magnetization हुआ, तो I और H, same direction में होगे, कि opposite, opposite होगे, है कि नहीं, H मान लोग इसे है, external, तो अंदर I ऐसे बनेगा न, magnetization, इसको magnetization vector बोलते है, net magnetic moment per unit volume, उतना नहीं जाना, I और H, opposite होगे, I अंदर जो magnetization, H, जो बाहर से field लगाई, दोनों opposite होगे, तो भाई, दोनों opposite तभी हो सकते हैं, जब जीटा कैसा हो, negative हो, जीटा negative होगा, तो I, H का opposite आएगा कि नहीं, H ऐसे लगाया, अंदर magnetization इसके opposite, अब एक बाद बता हो, अंदर magnetization बहुत जादा होना है, कि कम होना है, बहुत कम magnetization होता है, induced वाला, यानि I की value छोटी भी रही है, H चाहे जितना बड़ा आपो, I की value छोटी, यानि जीटा negative भी होगा, and small भी होगा, clear होगे बात, जीटा की value बहुत छोटी होती है, negative and small, कितनी छोटी, अगर देख लो तो जीटा की value अप्रोक्स, जीटा इस नियरली, मानलो, minus 10 to the power minus 3 से, minus 10 to the power minus 9 वही हो गया, क्या सपास, बहुत छोटी, minus 0.001, minus 0.000001, अल लग लग material क्या लगा लगा, negative समझ में आ रहा है, negative होने से क्या होगा, जैसे मानलो, इसकी value लगाते है, 1000, जीटा की value पकड़ो, minus 10 की power minus 3, h लगाया 1000, जीटा minus 10 की power minus 3, तो i की value कितनी आ रही है, 10 power minus 3, 10 power plus 3, कैंसे लोगा, minus 1, यानि, 1000 लगाने पे, अंदर कितना बन रहा, 1, और minus उसके opposite, रिक्दम clear हो गया होगा, कि अंदर बहुत जादा नहीं बनता, और इंदर opposite भी बनेगा, तो इसलिए जीटा की value छोटी भी है, ताकि magnetization कम हो, और negative भी है, ताकि magnetization opposite direction में हो, clear है, exception बता दें इसका हम, इसका एक exception है, superconductor, superconductor में गजब का magnetization होता है, तगड़ा diamagnetic matrix है, बहुत तगड़ा diamagnetic matrix है, इनके लिए जीटा की value minus 1, बाबरे बाब, समझेवा मतलब क्या हुआ, वहाँ 1000 लगाया, यह minus 1000, strongly repaid, वीकली ने strongly repaid, superconductor, चौथा point, relative permeability, relative permeability, याते हैं यह सब, mu r, formula बोलो, 1 plus geta, अब जैसा कि तुम देख रहे हो, geta छोटा सा negative quantity है, तो 1 में छोटी सी negative quantity minus करोगे, तो क्या होगा, mu r is slightly less than 1, slightly less than 1, 0.9995, 0.999994, ऐसे, जीटा क्या है, बहुत छोटी quantity, most of the time is exception, most of the time जीटा बहुत छोटी quantity, और minus है, तो 1 में से छोटी सी quantity हट जाएगी, यह कहानी clear हो गई, यह कितना magnetization हुआ, यह कितनी field लगाई, तो field लगाने पे छोटा सा magnetization हो भी opposite direction, इसलिए negative भी और छोटी value यह properties हुए, और बताओ properties में क्या पढ़े हो, हाँ, और होता है कि non-uniform magnetic field रखने में क्या होगा, इन non-uniform magnetic field, मालो non-uniform magnetic field में, मालो non-uniform magnetic field में आपने diamagnetic substance रख दिया, diamagnetic substance, move from strong to weak field region, बाई, strong field में रखोगे तो भागेगा, रिपेंशन होगा, और रिपेल होते होते कहां पवाज जाएगा, जहां field वीक होगी, समझ जहो कि नहीं समझ जहो, अब मान लो कि तुम बड़ाई लिखाई नहीं करते हो, मान लो एकदम नहीं करते हो, और एक क्लास में गुसे हो, उसमें सबसे आग एकदम पढ़ाकू बच्चे, उसके बाद थोड़े पढ़ाकू, पीछे एकदम सबसे कम पढ़ाकू, थोड़े बहुत मस्ती खोड़वाले, तुम कहाँ पहुचोगे, अगर हम तुमको पहली रो में छोड़ दे, तुम आ रहना चाहोगे, नहीं हो सब तो चश्मिया वाले हो, तो दिमाग खराब कर देंगे तुमारा, पीछे आओगे और माजा नहीं हा रहा, और पीछे है देखा वहाँ थोड़ी मस्ती है, तो वहाँ पहुच जाओगे, तो क्योंकि यह रिपेल होते हैं, मैगनेटिक फील्ड से, तो स्ट्रॉंगर फील्ड से किधर बाते हैं, वीक की तरफ, समझे जासे आप पढ़ने वाले बच्चों से, तो आप जादा पढ़ने वाले बच्चों से कहा भारते हैं, कम पढ़ने वाले बच्चों की तरफ, कोई का नहीं है, देख, we move from strong magnetic field to weak magnetic field region, चाटा point very important, Magnetic field lines, अब मैं बना रहा हूँ, Magnetic field lines become more dense sorry, become less dense in child Diagnetic Substance अब देखो जासी है Diagnetic Substance बहार से आपने Magnetic Field Lines लगा है Magnetic Field लगा है ठीक है तो एक Magnetic Field Lines चलो Mana अंदर से निकल गई ठीक है एक Magnetic Field Lines माना इसके अंदर से निकल गई कुछ तो निकलेंगी आप External लगा होगे बाकी क्या होगा, इसके अंदर छोटे-छोटे डाइपोल बने होगे, जो कि external magnetic field को END used डाइपोल, कहींगे हमाने ही देंगे, हमाली magnetic field तुम्हारे against है, है न, तो magnetic field बाहर वाली ऐसे आएगी, और एशे निकल जाएगी, बाहर वाली magnetic field lines ऐसे आईए, और ऐसे निकर देखो इनके अंदर magnetic field lines की density क्या हुई कम हो गए बहार density क्या है 3 3 अंदर 1 magnetic field lines की density इनके अंदर कम हो जाती है magnetic field line को अपने अंदर से pass करने की अनुमती ये नहीं देना चाहते clear है example मैंने बताई दिया था example फिर से लिपना हो लिख लो nitrogen at stp और क्या बताया था मैंने water और क्या बताया था NaCl और क्या बताया था copper note कर लें सारी property note कर लें फिर इन ही properties को हम पढ़ेंगे paramagnetic के लिए कि वहां पे इसमें क्या होता है यहां पे क्या होगा इसकी values क्या होंगी magnetic field कि धर भागेगा field lines कैसी होती है सब के लिए ही कर ला है clear है diamagnetic clear होगा weekly ripple होते है उनके अंदर कोई atomic dipole नहीं होता net magnetic moment each atom का 0 होता है weekly ripple होते हैं क्यों होते हैं मैंने बताया क्योंकि induced dipole बन जाता है suspectability उनकी negative और small external fields जैसे आती है तो अंदर एक छोटी सी field बन जाती कहां से कहां भागते हैं strong से भी magnetic field को पसंद नहीं करते हैं magnetic field line इनके अंदर गुस नहीं पाते हैं क्योंकि अपनी magnetic field line बनाने की कोशिश करते हैं note कर लिया pause करके note कर लें चलिए अब चलते हैं paramagnetic substance के साहे कितनी कहानी बता रहे हो आज इतना theoretical lecture मैंने कहा तो कि आज कहां यहां हैं पर प्रॉपर्टी स्पड़ों प्रॉपर्टी आपको याद रहे हैं next day for next day paramagnetism paramagnetism अब इसमें क्या होता है paramagnetic substances में या paramagnetism में the net magnetic moment of all electrons in an atom do not add up to zero यानि यहां atom dipole की तरह behave करेगा hence atomic dipole exist इनके अंदर atomic dipole होते हैं कुछ ऐसे दिखेंगे यह समझ में आया कि एक atom के अंदर जितने इलेक्ट्रॉन थे किसी का dipole moment आईसा किसी का आईसा सबका magnetic moment अलग अलग तरफ cancel हो के zero एक atom का zero किसका एक atom का एक atom के अंदर माल लो चार electron सब इदर उदर जाँ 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 कियें मिलाकर zero यहां पर क्या है कि एक atom के अंदर सारे electron मिलाकर magnetic moment zero नहीं कर रहे है atomic dipole exist ठीक है जैसे मैंने sodium लेगिया sodium के electronic configuration बताऊ atomic number इसा कितना होता है configuration 1s2 2s2 2p6 3s1 यह होगा 2 2 4 6 11 तो यह सब तो paired है chemistry आती इतना समझदभी सब paired है सिर्फ यह unpaired है 3s वाद है तो इसकी वज़े से magnetic moment बनेगा कि नहीं atom का है अरे यह सब तो cancel हो जाएंगे 1s2 cancel 2s2 cancel 2p6 b बोलो अंद जूल भी लगा रहा हूंगा ऐसा ना सुछो chemistry नहीं आती हाँ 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 3s में एक electron unpaired जिसकी वज़े से magnet के पास सबी atom के पास magnetic moment है यानि atomic dipole exist करेगा अगर इनका में एक diagram बनाऊंग जैसा बना सकता हूं यह यह किसका dipole है electron का कानी अराम से समझो वहाँ atom का dipole था यह नहीं यहाँ है यह एक atomic dipole इक टोड़ा बनाता हूं यह atomic dipole दूसरा atomic dipole यह थीसरा यह चौटा यह पाँचभा यह छटा यह सब दौँदा ओड़ा एसे थीक समझ के randomly aligned करते और random मनातें आज बन करते इसे आज आज एसे आइसे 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 असे रैंडॉमली इलाइंड फिस्ट अबилась आपी जै तेख आफाटर बूत्र camp Stanis तो इसके अंदर भी net magnetic moment क्या आ जाएगा ? 0, कुछ उपर, कुछ नीचे, कुछ दाए, कुछ बाए, यानि net magnetic moment of any small volume is still 0, अभी भी 0 है जबकि आटम का डाइप, दाएम का डाइपोल ही नहीं था, इसके अंदर भूले भूले आइटम दे से लिए इस पर atomic dipole तो आया, हाँ मैं बनेगा, हाँ मैं बनेगा, हाँ मैं बनेगा सब आटम तयार है, पर कोई आपस में अभी ताल्मेल नहीं है कोई इधर तयार कोई इधर तयार कोई इधर तयार, तो net magnetic moment of any small volume, in any small moment, net magnetic moment in any small volume is still zero, अभी भी 0 है, तो अब क्या करें कि इसमें भी हम, इसमें भी हम external magnetic field लगाएंगे, और अप्लाइंग, external magnetic field, बताओ, external magnetic field लगा कि कौन सा फिनोमना होता है, एक तो dipoles align होंगे, in the direction of field, और एक induced dipole बनेगा, कौन सा फिनोमना जादा होता है, alignment वाला, induced वाला छोटा होता है, तो paramagnetism में ये dipoles align होते हैं, और ये वाला factor, dominate करता है induced magnetism या induced dipole, मैं फिर से बोलता हूं, कि induced dipole का फिनोमना, diamagnetism, paramagnetism, ferromagnetism, सब में हो रहा है, सब में हो रहा है, पर diamagnetic substance में dipole थे ही नहीं, तो alignment ही नहीं हुआ, यहाँ dipole है, तो alignment हो गया, और यह effect हमेशा ज़्यादा होता है, as compared to induced align, diamagnetic में यह effect था ही, तो यहाँ जाओगो on applying external magnetic field, the atomic dipole align with the direction of applied external magnetic field, यह मैंने बताया क्यों होता है, by atomic dipole हो, magnetic dipole हो, या electric dipole हो, अगर आप उसको field में रखोगे, तो dipole के उपर लगता है torque, P cross E, M cross B, A cross B, A B sin theta N के आप, कुछ यादा आ रहा है, P cross E लगता है कर नहीं torque, electric dipole पे in electric field, और M cross B, magnetic dipole पे in magnetic field, और इस torque का एक ही काम होता है, कि dipole को align कर दो, field के साथ, dipole को घुमा के, torque घुमा के align कर दो, field के साथ, यह वहला है, इसको घुमा के भी इदर, इसको भी इदर, जैसे माल लो, यह sample है, ठीक है, और यह external field, मैं फिर से बोल ला हूँ, field lines अभी मैंने सही, नहीं बनाई है, एक्सेक्ट field line थोड़े बाद बताएंगे, external magnetic field apply की, field line थोड़े बाद समझाएंगे, अभी तो कहानी समझो, external magnetic field apply करने पर क्या हुआ, यह dipole का alignment स्टार्ट हो गया, field के साथ, यह घुम के इसे हो गया, थोड़ा सा ठीक है, यह घुमा के टॉरा घुमाया, ऐसे हुआ, यह घुमा के टॉरा घुमाया, ऐसे हुआ, यह घुमाया, अच्छा ऐसा नहीं कि 100% alignment, उसके तो बहुत मिहाद करनी पड़ेगी, approach alignment होता है, तो सब करीब करीब इसी direction में आने लगे, 100% alignment तो हम saturation बोलते हैं, वो बहुत मुश्किल जाचीब होता, near about alignment, अब एक overall magnetic moment इस direction में होगे, in the direction of external magnetic field, ठीक है, alignment can be increased, alignment can be increased, दो कहानी करो, बहली चीज, external magnetic field बहाँ दो, external magnetic field की जो strength है, उसको बढ़ा दो, हईशा, और strong magnetic field लगा दो, इन फे torque ज्यादा लगे गार है, torque का formula क्या होता है, m cross b, m होता है magnetic moment, b होता है magnetic field, तो b की रल्वा बढ़ा तो, torque ज्यादा लगे गार, और अच्छा alignment होगा है, और दूसरा जब बात है, वो भी सुनो, कम कर दो, पूरी कहानी है, तो temperature ज्यादा होगा, तो इसमें क्या होगा, random motion, atom का zigzag, temperature ज्यादा करो, अब random motion से क्या होगा, alignment बिगडने लगेगा, अब इसी को सोचो, हम heat कर दें, heat करने पर क्या होता है, magnetism destroy हो जाती है, किसी magnet को खुब देर सारा heat कर दो, आग में जला दो, magnetic property खतम, क्यों, heat करो गया atom, पच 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 पच, कोई उधर, कोई उधर, कोई उधर, सारे alignment की ऐसी तैसी हो जाएगी, इसलिए, आग में बोले, temperature कम करो, temperature कम करो, आ, यह सुपून से align होके बैठें, बिदर, मास, समादे, temperature कम है, ऐसे दुछल नहीं रहे, जिधर magnetic field ले जा रही, उधर जा रहे, alignment can be increased by increasing external magnetic field, हाईशा, या by lowering temperature, calm, clear, अच्छा, अब ऐसा हो गया, यह field के साथ align हो गया, तो बताओ, साथ हो गये, अब कोई repulsion की बात ही नहीं, so they are, so they are weakly attracted, यह फिनॉमना पुरा paramagnetism का, फिनॉमना समझके, यहां पर फिनॉमना था, paramagnetism का तो, यहां पर atomic dipole exist करें, but overall magnetic field अभी भी, magnetic moment या magnetic field अभी भी अंदर, 0 हो किसी भी small volume में, but external magnetic field लगाने के बार, अब, magnetic moment 0 नहीं है, इसके बाद लिसनो, now, magnetic moment, in any volume, is not 0, यह तो समझी गया हो गया, अब कोई भी volume उठा लो, magnetic moment किसी एक particular direction में है, is not 0, ऐसे substance को बोलते हैं, paramagnetic substance और इस फिनॉमना को बोलते हैं, paramagnetism, paramagnetism क्या था, जिसमें एक atom के अंदर सारे electron एक दूसरे का खूंद खराब करके, atom को magnetic moment ना दें, atomic dipole ना बनने दें, paramagnetism में, electron में थोड़ी दोस्ती आदी रहेगी, atom को एक atomic dipole बनने देंगे, पर फिर भी वो ऐसे align होते हैं randomly, dipoles are randomly aligned, in absence of external magnetic field, जब तो external magnetic field नहीं तो randomly aligned है, आई तो सब एक साथ align हो गए, alignment 100% कैसे हो सकता है, वो भी बता है, field strength बता हो, temperature घड़ाओ, और से net magnetic moment इसके दर create हो गया, पहले नहीं था, clear गए, अब बता हो यह attract होंगे की रिपल होंगे, definitely यह attract होंगे, यह point number third लिखा हूं मैं, weekly attracted in external magnetic field, experimentally देखा कैंगे की बहुत strong attraction नहीं आया, अभी भी weekly attracted हैं क्योंकि alignment बहुत अच्छा नहीं हो पाता है, अब यहीं ferromagnetic होते तो यह जबरदस्त alignment है, लगाते ही भचाक से alignment हो और खतरनाक attraction field, यह उतना attract नहीं हो पाते हैं अभी कुछ values दिखाएंगे, suspectability, probability तो आपको और फील होगा, but still they are weekly attracted in external magnetic field, इनका अगर example देखना चाहें हम, तो इनका example हमारे पास हो जाएगा, example हमारे पास हो जाएगा, इनका aluminum, aluminum हो गया, इनका example हमारे पास और हो जाएगा, हमारे पास oxygen को ले लो, at stp, calcium ले लो, अभी हमने आपको और क्या बताया था, sodium बताया था भी अभी, यह example हो गया है, paramagnetic substance की, काहनी clear है, क्या यहाँ पे induced diacole नहीं बन रहे हैं, बढ़ उसका effect बहुत कम है, induced diacole भी बने होंगे थोड़े बहुत, बढ़ उनका effect बहुत कम होगा, नोट कर ले इसको, फिर उनकी properties परते हैं, आज हमने गिल का हर की साथ माम कर दिया, कुद भी पागल हो, क्या मिटा रहे हैं, pause करके नोट कर हो, चाब लिया, ओके, उनको भी पागल कर दिया, चलिए, नेक्स लिए लिए, properties of paramagnetic substances, properties of paramagnetic substances, तो जैसे diamagnetic properties लिखी थी वही सब बात करते हैं, पहले में बात की थी कि वहां पे कोई atomic dipole नहीं, यहां पे है, there are atomic dipoles, as net magnetic movement of each atom is not zero, ठीक है, electrons paired नहीं होते हैं, थोड़े बोधा impaired होते हैं, जिसकी वैसे ऐसा हो जाता है, chemistry में देखें तो, और यहां तो मैंने समझा दिया, ठीक है, कि electrons एक दूसरों cancel नहीं कर रहे हैं, कुछ बच जा रहे हैं, यहां प्रोपर्टी हमां खेंगे लिए, second, they are weakly attracted in external magnetic field, बहुत strongly नहीं attractive है, they are weakly attracted in external magnetic field, अभी यह सुन जाते हैं क्यों, magnetic suspectability नहीं की देखो, अब बताओ, i is equals to zeta h, इस बार h और i same direction में क्या opposite, same, जिदर आपने field लगाई, magnetizing field जिदर लगाई, magnetization उसी direction में गुआ तो, zeta is positive and small, experimentally देखा गया कि छोटा है zeta, इसलिए magnetization बहुत जादा नहीं होता, इसलिए बहुत strongly attracted नहीं होता है, कितना छोटा होता है, zeta की value यहां पे भी वही range है, जीटा इस नियली 10 की पार प्लस में, 10 पार 3, 2 प्लस 10 की पार, minus 6, minus 7, ऐसी जाते ही यहां पे बहुत छोटी value लेता है, जीटा है, चौथा, relative permeability, mu r की बात करें, mu r क्या होता है, 1 प्लस जीटा, relative permeability, अब जीटा positive है, तो 1 में कुछ add होगा, बहुत छोटी quantity add होगी, so mu r is, slightly greater than 1, बहुत जादा greater होगा क्या, थोड़ा सा है ना, क्योंकि जीटा थोड़ा सा positive है, थोड़ा से smart किया हमने, जो थोड़ा सा हमन से जादा, पांच्वा, external magnetic field, in non uniform external magnetic field, in non uniform external magnetic field, बता हो ये कहां से कहां move करेंगे, ये थोड़ा से पढ़ाकू है ना, थोड़े पढ़ाकू बच्चे कहां बैठना चाहते, एकदम पढ़ाकू के बगल में, कि माइंड से माइंड ब्रांस करो जाएका, in non uniform external magnetic field, they move from, they move from, weak field, to strong field region, है कि ने, ये तो attract हो रहे हैं ना, ये तो चाहते हैं ना, कि field मेरे मजा आ रहा है ने को, तो ये weak field से, strong field region की तरफ नुफ करेंगा, तो diamagnetic strong से, weak की तरफ नुफ करेंगा, चाहता point, very very important, magnetic field lines, magnetic field lines, become, more dense, inside, paramagnetic substances, chances, magnetic field lines और, जादा हो जाएंगी, क्योंकि आपने देखा कि ये, magnetic field को opposed नहीं कर रहा, उसको support कर रहा है, इसके अंदर जो dipos बन रहे हैं वो external magnetic field को support कर रहे हैं कि हम भी तुम्हारे साथ हैं तो अंदर जो magnetic field बनी और जो बाहर बनी एक ही direction में तो यहां overall magnetic field का strength बढ़ जाएगा और magnetic field का strength जब बढ़ता है तो magnetic field lines पास-पास आजाती है ना dense हो जाती है थोड़ा सा मेरी जवान यहां पर slip कर गई आप समझें कि नहीं कि नहीं है ना friction coefficient काम रहा होगा mu is equal to 0.005 होगे वापस आते हैं तो मैं क्या बोला था कि इसके अंदर जो dipos का alignment है वो magnetic field के साथ है तो अंदर magnetic field बढ़ जाएगी तो magnetic field lines पास-पास हो जाएगी magnetic field line सी तो बताती है कि magnetic field कितनी है जहां field lines pass magnetic field जाएगी तो यहां कि आऊगा बाहर और फील लाइन जो इसे जाना चाह रही थी माहनलोड़ इसके ऊपर जाना चाह रही थी उसको भी अंदर खीच लेगे सब्सक्राइब कोशिश करेगा उनको अपने अंदर से पास कराने की बाहर देखो density तोड़ी कम है बाहर field line दूर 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 है यहां इतने अरिया में देखो से 3 field यहां इते अरिया में 4 field है इते अरिया में 3 field है यहां अंदर 4 चार क्या पांच है क्यों चार पांच समझें एक और बात होती है इसमें बड़ी important paramagnetism या paramagnetic property decreases paramagnetic property is inversely is inversely चलो यहां रिकते हैं बड़ी सब्सक्राइब magnetization of बास बस पक कर जबाएं magnetization of paramagnetic substance is inversely proportional to absolute temperature यह बाद मैंने आपको पहले ही बता दिये अगर आप ध्यान दो मैंने बताया था कि alignment किस पर depend करता है external magnetic field पे और temperature पे भाई alignment होगा तभी तो magnetization होगा अंदर तो यह यही तो बोल लाएं कि magnetization is inversely proportional to absolute temperature temperature बढ़ा होगे magnetization कम होगा magnetization of paramagnetic substance is inversely proportional to absolute temperature यही क्यूरीज लोग बन जाएगा बहुत कॉमन सी बात है आप temperature बढ़ा तो अंदर अधोमिट दइक वर तूटूक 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 जितना alignment गुआ है सबकी ऐसी तैसी हो जाएगा यानि magnetization जो है वो temperature बढ़ानी पे खराब हो जाकता है magnetization of paramagnetic substance is inversely proportional to absolute temperature equation में लिखता हूँ, समझ में आया है, तो कुछ हो ना, I is equals to C B not by T, I होता था magnetization vector, B not होता था magnetic field, T है absolute temperature, C को बोलते हैं, Curie is constant. नहीं समझे, अरे ये कहानी समझो, बाकी सब constant, I और T, I है कि अंदर कितना magnetization हुआ, T है temperature in Kelvin, absolute temperature समझते हैं न, temperature जितना बढ़ाओगे, magnetization उतना, temperature बढ़ाया, इदर उदर भागे, magnetization, magnetization ता बच्छा होता है, जब सब एक, साथ, temperature बढ़ाओगे, magnetization कम होता है, इसको एक तरह से वाल निखा जाता है, किताबों में जरावों भी देख लो, आई की बच्छों जो value होती है, आई की जो value होती है, कहा लेकों, कहा लेकों, कहा लेकों, कहा जगें, कहा जगें, कहा जगें, यहां लेकती है, थोड़ीजी इदर आइन्स को adjust करो, आई की जो बच्छों value होती है, आई होता है, जीटा H, अभी बता है और B0 होता है μू0 H चला है यहां substitute करो दोनों को I की जगा जीटा H और C B0 की जगा μू0 H इस तरह से ज़्यादा popular है यह लो upon T I की जगा जीटा H B0 की जगा मू0 H यहां से H H cancel Geta is equals to Geta is equals to Cμ0 by T इसको बोलते हैं Q is low अधिकतर किताबों में यह दिया रहता है इसको बोलते हैं Q is low This is called Q is low देखो यह भी वही चीज़ बता है I की जगा जीटा H लिखा B0 की जगे मू0 H लिखा H H cancel I की जगा जीटा H B0 जगा मू0 H H cancel यह भी वही चीज़ बता है Temperature बढ़ा होगे जीटा की वैलू और कम हो जाएगी जीटा की वैलू कम हो गई तो यह और चोटा होगे और चोटा होगे तो magnetization और कम होगे Clear है Magnetic suspectability is inversely proportional to temperature और temperature किसमें होना चाहिए In Kelvin Absolute temperature यह है Q is law Temperature बढ़ाने पे जो suspectability है वो कम हो गई कम हो गई भाई यह तो magnetization भी कम हो जाएगा Clear है अच्छा Q is law का एक limitation भी है Limitation क्या है बच्चों मान लो Temperature बहुत कम है मान लो Temperature बहुत कम है और external field बहुत strong है जितना alignment हो सकता था उतना alignment हो गया 100% alignment हो गया क्या मैंने बोरा Temperature is very low Magnetic field is very strong जितना alignment हो सकता था हो चुका है अब बताओ अगर अब मैं temperature को कम करूँ तो जीटा बढ़ेगा Saturation आ चुका है अब कैसे बढ़ेड़ तॆ नई समझें आ आ इक पॉइंड पर्सेंट अब temperature कम करने परजीटा पर कोई फरक अब temperature कब करने पर करने पर सब्सल्सक्राइब यह पार, ठीक है, वाइल, लोविंग, तेमपरेचर, आज सेज, कम्स, वेन, यहां लिपा जा लिया, इरह जगा लिया, क्यों इस लाओ का लिमेटेशन, नोट कल लेसको फिमेटा करें, नोट कल लिया, यह पाइंट्स नोट कल लिया, हुआ, 7.5 इंग राइ, आज सेज, सहर्ण, नोट कल लिमेटा, आज सेज, यहां नोट करें? are aligned perfectly with external magnetic field. This is called saturation. Saturation आचुका है. जितना magnetization हो सकता था, उतना magnetization हो चुका है. After this, Curie's law after this, Curie's law is invalid. सब को कहां नहीं समझ में आगे? 100% alignment होने के बाद आप temperature कितना भी कम करो, क्या आई अब बढ़े सकता है? बताओ. क्या इसके बाद आई बढ़े सकता है? तो अब अगर आप temperature कम करोगे तो जीटा increase नहीं करेगा, is invalid. इसका मतलब जीटा won't increase on decreasing temperature. पहले ये हो रहा था, पहले आप temperature कम कर रहे थे, alignment बढ़िया होता जा रहा था, होते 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 100% alignment हो गया, अब आप temperature कम करोगे, जीटा के ओपर कोई फरक नहीं पड़गा, इस इस दिलिमिटेशन ओफ क्योरी जोगे, और सिफ temperature से नहीं, magnetic field से भी हो सकता है, पढ़िया magnetic field लगा दो, एक बढ़िया सी magnetic field लगा दो, 100% alignment हो चुका है, एक बार 100% alignment, ये situation अगर आ गई, when 100% atomic dipoles are aligned perfectly with external magnetic field, क्योरी जोगे जोगे जोगे, saturation आने के बाद इनका कोई मतलब नहीं, ये सब चीज़े वैलिड है, before saturation, saturation आप temperature से लाओ, temperature कम करके है, या saturation आप external magnetic field लगा के लिए हो, तगडी magnetic field लगा दो, सारे dipoles 100% alignment हो जाएंगे, बढ़िया टॉर्क लगेगा, अब इसके बाद temperature कम करने से, magnetization नहीं बढ़ेगा, जीटा की वैलू नहीं बढ़ेगा, तो ये law valid है, before saturation, where, 100% alignment is not done, नोट कर लें इसको, यहां खतम होती है, properties of paramagnetic substance, इसके बाद हम उठाते हैं, ferro-magnetic substance, clear Q-E is law, यह है Q-E is law, C को बोलते हैं Q-E is constant, C को बोलते हैं Q-E का constant, Q-E is constant, चलिए आगे बड़े हैं, तो paramagnetic materials समझ में आए, इनके अंदर atomic dipole होता है, weekly attract होते हैं, weekly attract होते हैं, जीटा की value is small, positive, mu-R की value slightly greater than 1, magnetic field आए, इनके अंदर थोड़ी सी देन्स, और non-uniform magnetic field में कहां से कहां जाएंगे, weak से strong की तरफ, और temperature dependent भी है, Q-E is law से पढ़ा चला, जीटा is equal to C, mu-naught by T, mu-naught होता है, absolute permeability, वह आप मु-naught लिखाता हैं, absolute permeability, mu-naught by T, temperature कम करने से, जीटा बढ़ेगा, magnetization बढ़ेगा, but after a certain limit, ऐसा होना बंद हो जाएगा, क्योंकि 100% alignment हो चुका है, एक्जाम्पिल इसके हमने क्या-क्या बताया आपको, एक्जाम्पिल हमने आपको oxygen बताया, at-stp, sodium बताया, calcium बताया, और aluminium बताया, अब आते हैं, अपन, ferromagnetism पे, सब में कुछ-कुछ नहीं हो रहा है न, अब इसमें भी कुछ नहीं होगा, ferromagnetism, देखो इसमें क्या है, इसमें भी atomic dipoles होते हैं, just like paramagnetism, atomic dipoles, exist, अच्छा, ऐसा लगता है न, कि ferromagnetism, paramagnetism का ही एक enhanced case है, ऐसा है भी, कहानी कोई भाई है, atomic dipoles exist just like paramagnetic substance, यानि यहां पे भी net magnetic moment zero नहीं है इक atom का, बट यहां एक कहानी में twist है, twist क्या है, twist क्या है, the atomic dipoles, interact with each other, interact with each other, each-each-each-other, in such a way, in such a way, that, they, spontaneously, यानि, खुद से, spontaneously मतलब क्यमेश्टी मताया मैंने बार, कई बार, खुद से, हम कुछ नहीं कर रहे हैं, अपने आथ, in spontaneously, align, in same direction, in small volumes, called domains, यह होती है, domain theory, of ferromagnetism, यही difference है, ferromagnetism और paramagnetism में, वहाँ पे भी, electrons का, magnetic moment, add करने पे, zero नहीं हो रहा था, एक atom के लिए, कहानिया हैं सार्य, और यहाँ पे भी, electrons का, magnetic moment, add करके, zero नहीं हो रहा, एक atom के लिए, पर यहाँ पे कुछ नहीं चीज़ है, the atomic dipoles, interact with each other, आपस मों interact करते हैं, quantum mechanics का phenomenon, हम नहीं सम्झाएंगे उसको, interact करते हैं, सम्झाने करना, समय है, ना possibility है, मुझे इतने इच्छे से आता है, फिनोमना हो, in such a way, that they spontaneously align, in same direction, in small volumes, मतलब, मतलब क्या है, मतलब डाग्राम समझना है, इसके अंदर, domain exist करते हैं, इसके अंदर, domain exist करते हैं, domain मना हुआ है, इसके अंदर domain, मानो यह domain, domain इसके अंदर, जो atomic dipole है, वो सब एक direction में align है, इसके अंदर वाले सभी धर align है, इसके अंदर वाल दिवान वो सभी धर align है, यानि एक एक domain का, अपना-अपना magnetic moment होता है, हर domain का, अपना-अपना magnetic moment है, कुछ समझ में रादर मैंने बना दिया, एको ride, एको left, ऐसा होता नहीं है, हचारो domain, करोडो domain होते हैं, जो domain size होता है, जो domain size होता है, वो 1 mm होता है, और atoms in 1 domain, या atoms in each domain, वो होते हैं करीब-करीब 10 की पार 11 के असपास, इसके अंदर 10 की पार 11 atoms हैं, जो एक ही direction में aligned है, ये एक team है, ये दूसरी team, ये तीसरी team, ये चौतरी team, ऐसा करोरो team मिल के बनता है, ferromagnetic substance, and this phenomena, and this phenomena is called ferromagnetism, क्या difference है, ferromagnetism और paramagnetism में, वहाँ पे भी atomic dichole थे, यहाँ पे भी atomic dichole, वहाँ पे भी electrons का magnetic moment विला के 0 नहीं, यहाँ पे भी 0 नहीं, पर वहाँ पे सारे dicholes, इदर उदर ऐसे वही से तिर्चे मिर्चे पड़ेते, यहाँ नहीं, यहाँ अंदर छोटे छोटे राज बने हुए हैं, डोमेन, छोटे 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 राज बने हैं राज आओंके, यह सब इधर भाग रहे, यह सब इधर, यह सब इधर, यह सब इधर, आप देखते हैं, external magnetic field लगाने पे क्या होगा, on applying, external magnetic field, इसमें एक नया फिनामना होता है, बताते हैं, external magnetic field क्या होगा, सारे डाइपोल्स क्या होगे, magnetic field के direction में align हो जाएंगे, जिस तरफ फिल्ड के direction होगा, इसमें तरीका लगा, external magnetic field क्या होता है, इसके अंदर, domain growth होता है, domain growth में क्या होगा, जिसे मालों magnetic field मेंने यह लखाएंगे, ठीके, यहाँ तो कोड़े, फोड़े काम में आणोड़ा हो एकुर, बार रवे नाने पड़ेंगे मुझे, अब मालों में एक्स्टर्नल magnetic field यागा है, ऐसा लागा होगा, उपपर क्ये तरफ, तो domain growth क्या होता है, कि जो domain, external magnetic field को support कर रही थी, वो बढ़ने लगी की size में, और बाकी सारी domain size में छोटी होने लगी गया, alignment भी होगा, थोड़ा बहुत alignment भी होगा, बड़ यह domains सारी size में, external magnetic field में ऐसा उपर ही तरफ लगा दी, तो जो domains, इसी अंदर करोडो होगी, यह तो मैंने चार सैंपल लिया, कोई ऐसे होगा, कोई North East, North West, South East, तो जो domains इसको support कर रही है, वो size में बढ़ती जाएंगी, और जो domains इनको oppose कर रही है, वो size में घटती जाएंगी, alignment भी होगा, यानि क्या होगा, domain growth, देखो कैसे, जो support कर रही है, वो grow करेंगी, यहां जैसे यारी support कर रही है, तो यह बढ़ जाएगी समय के साथ, बाकी domains छोटी हो गई, और यह domain बढ़ गई, थोड़ा बहुत alignment जोगा, तो आस alignment भी दिखाते हैं आंको, ऐसा नहीं है, थोड़ा सो तो इस पर talk लागी रहा है, alignment होगे लाभी चल रहा है, थोड़ा यह भी तेड़े हो रहा है, कोशिश कर रहे हैं, चलो उनके ताल से ताल मिलाते हैं, यह भी थोड़ा उपने ही कोशिश कर रहे हैं, चलो उनके ताल से ताल मिलाते हैं, इसे थोड़ा उठे यह थोड़ा से तिल्चे गुए और भुरोथ हुई टोमेन की समय के साथ यह external field है कि समय के साथ और भुरूथ हुई और समय के साथ क्या है सब consistent होता है अशनी बड़ यह observe किया है domain growth quantum level पे यह चीज प्रूव हो चुकी है यह हो गया अब यह डोमेंड पूरी तरह से ग्रोप कर गई है यानि इसने बाकी सारी डोमेंड को अपने कब्जे में ले लिया एक तरह समझ सकते हूं और यह जो वाली ती सब छोटे छोटे हो गए कि अब आपोस करने वाले बहुत कम बजें इसको ठीक है उस तरफ की डोमेंड रोग की बाकी सारी डोमेंड चोटी हो गए यह भी कॉंटम मेकैनिक्स का फिनामना है आपको बहुत डिटेल में नहीं जाना अब मुझे बताओ कि एक्स्टरनल मेंडिक फिल्ड के साथ है की नहीं है अच्छा इसमें वो इंड्यूस मेंडिजम होगा बहुत चोटा फिनामना है इफेक्ट बहुत जादा नहीं और और साथ में मेंडिक फिल्ड बनेगी अब मुझे बताओ यह एक्स्टरनल मेंडिक फिल्ड बहुत जबर्दस अट्रैक्शन हुआ इक्स्टरनल मेंडिक फिल्ड में विकास ओफिस डूमेंज यह बहुत फिनामना है बहुत थी मस्ट आलाइनमेंट होता है इसमें बहुत बढ़िया ओमारा हुग्या आईरल ऌड इसमें सब ने सुन रखा है बिश्छकुल से कोबाल्ड यह भी सुन रखा होगा नीकल यह वीज़न अब खाऊ गए सब बहुत ही बढ़ियां फेरो मैंगनेटिक मटीरियल है प्लस इलिके ऐलोई बनाए जाते हैं और बढ़ियां फेरो मैंगनेटिक प्रॉपर्टीस के लिए नोट कर लें आज पीडर हो गई तीनों चीज़ने इक तम बढ़ियां से बहुत बढ़ियां बहुत अच्छे लोमेंस वाली काहनी समझ में आई इसको अधने थोड़ा अच्छे समझाया में लगता है सा मैं डार्दे इसको पॉसपे के लोड चलियों नेर्च अटिन प्रॉपर्टीस औफ फेरोमेंगनिक सब्स्टेन्स इंट्यू्स कर देखके जाना इसमें भी कुछ important चीजे मिलेंगी properties of the suermagnetic substances properties of प्रेड़ोग्नेटिक होते हैं कि इसमें सबसे पहले atomic dipole में क्या रिखा जाया Atomic Dipoles Exist And Are Aligned In And Are Aligned In Same Direction In Small Volumes Called Domains So, Ismene Domain Theory Bohut Important Second Point They Are Strongly Attracted In External Magnetic Field Third Point Jeta Is Positive And Large Bohut Tegra Magnetization Hota In Bohut Tegra Geta Kitna Large Hota Geta Is Approximately 10 Par 3 Positive Minus 3 Nih 10 Par 3 Is It Nih 1000 Bahaar Se Field Kam Laga And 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 So Baita Taa Magnetic Property Dikhan Neko Magnetic Property Bada Dette J S Que Phe A Phe A Magnetic Field Strength कि आपको magnetic field की strength बढ़ानी है तो soft iron core दालते देगे नहीं हुँ आपने हमें magnetic field strength बढ़ानी होती है, भी तो हम soft iron core लेते हैं soft iron core is a ferromagnetic substance magnetic field बढ़ा देता है जीता की वेलू 1000 i is equal to jeta h, अब सचो हे जीता है जीता की वेलू 1000 जीता की वेलू 1000 वहे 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 आई की वैलू टेंगी पावर सिक्स वह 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 मज़ा आ गया बोले समझ में आया फॉर्थ क्या बात करना मुवार मुवार इस बन प्लस जीटा यह हजार तो यह भी हजार मिमार इस वेरी लांच यही बहुत सकते हैं से तो बहुत प्रणा मिमार अच्छा और बात करें कि क्या होगा नॉन उनिफॉर्म फिल्ड में इन सब तो बगवाज बाते हैं इन नॉन उनिफॉर्म फिल्ड यह दे इस स्पॉंटेनियस्ली एक दमखटाक से इस स्पॉंटेनियसली मूउव फ्रॉम वीक टू भोलो इस्ट्रोंग फिल्ड रीजन में प्रिल्ड की बात करनी है इसके बार तो में प्रिल्ड क्या होगी इनके अंदर देंस हो जाएंगी इनके बढ़ जाती है इसके अंदर बहुत जादा होगी Six magnetic field lines become very dense inside ferromagnetic substances. Paramagnetic substances also become more dense. This magnetic field line is going to go with us. You also go with us. The magnetic field line is going to get everything inside. The magnetic field line is going to go with us. It's going to go with us. It's going to go with us. The magnetic field line is going to go with us. The magnetic field line is going to go with us. Clear? The magnetic field line is going to go with us. 1, 2, 3, 4, 5. The magnetic field line is going to go with us. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Clear? Very strong. 7th point is a big important point. People think that external magnetic field is going to go with us. They retain the property of magnetism. E 의 sum gonna start at all. Why do we know that paramagnetik external magnetic field is going to go with us? The truth means that on paramagnetik external magnetic field around us. This is true. This is true. Paramagnetik external dictation by the external magnetic field.' That literally happens in tribal magnetic field. So exactly the fact of that AMA HAARL. In pretending we are going on to the external magnetic field of magnetism. External Magnetic Field, दो चीज़ें हो सकती है, A, Magnetization Persist, कि अभी भी Magnetization है, किसका, Ferromagnetic Material का, On removing external magnetic field, two things can, अर्य, खीए समझे, On removing external magnetic field, दो चीज़ें हो सकती है, कि Magetization अभी भी उसके अंदर हो, अगर Magetization Persist करता है, तो हम बोलते हैं, Hard Ferromagnetic Material, बहुत तगणा Ferromagnetic Material बनाया हैं आपने, इसका Example है, Alcino, Alcino, यह एक alloy है, aluminium, copper, alnico, very sorry, alnico, alnico, बहुत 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 हैं, Aluminium, nickel, copper, and copper, and copper, का एक alloy है, चाहे, alloy of aluminium, nickel, copper, and copper, तेका इपढ़ना है Alloy Allmium Nicle Cobalt & Copper इनका प्रस्थी लिक भ आई oh आम है अल नी को यह इतना बढ़ियां फिर्मागोटिक मटिडीयल है कि यह बार इसको मेंटड़ाइज किस्किए एक बार external magnetic field लगाई, और उसका द external magnetic field हटाई, magnetization persist, ऐसे materials को हम permanent magnet भी बोड़ते हैं, permanent magnet, कि एक बार magnet बन गए, तो G1 भर बने रहेंगे, ठीक, दूसरे होते हैं, जिसमें magnetization disappear कर जाएं, magnetization disappear, एक बार field हट आई, magnetization disappear कर दिया, उनको हम disappear कर दिया, तो इसको हम बोलते हैं, soft ferromagnetic material, soft ferromagnetic material, इनका example हो गया हमारे पास, soft iron, यह हमारे temporary magnet बन गया, ठीक, नोट कर लें, नोट कर लें, इतना एक point और बचा है, temperature से relation ferromagnetic properties का, यह बात clear हो गई, इसका बड़ा humor होता है, कि external magnetic भी लटानेक बाद भी ferromagnetic substance हमेशा, magnetism भी property को gain कि रहते हैं, जरूरी नहीं है, अगर gain किये हैं, तो hard ferromagnetic, अगर छूट की property तो soft ferromagnetic, example इसका alnico, alloy of aluminium, nickel, cobalt and copper, इसका example, soft iron, एक last point देखें, temperature के बारे में, इस अब note कर लें पहले हैं, फिर मैंजर के चीज़ें मिटा रहूं, जीटा इसका बहुत बड़ा थबड़ी magnetization, विवार मी बहुत बड़ा थबड़ी magnetization, बिटा रहें, ओ, temperature के साथ पुरी कहानी को देखते हैं, on increasing temperature, बताओ क्या होगा, magnetic property बढ़ेगी की घटेगी, temperature बढ़ाओ की, zoom, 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 random motion बढ़ा, on increasing temperature, ferromagnetic property decreases, गिरती जाएगी, ferromagnetic property, गिरती जाएगी, किरती जाएगी, किरती जाएगी, at some point, the ferromagnetic material starts behaving like paramagnetic material between GOD, कि बढ़ाते जाएगी, आप temperature बढहते जारा हने लगी, ये-मेगनिटिस्म गरते- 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 किसके बराबर होने लगी पैरमेटिक मठेल ऐसा लग रहा है कि वो मठेल अद प्रेव हीने वो तो पैरामेटिक है अदिह बढते आ방 टे में टेरे रात मेंशना एक्ट नोच सिर अपने बढ़ाव पिए water of phase, phase transition, phase transition, यह कोई ऐसा फिनामना नहीं, खचक से होती है, एक particular temperature भी यह होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा, और ferromagnetic material पुरा किस में कन्वेट हो जाएगा, परा-magnetic में है, ferromagnetism converts to paramagnetism at some temperature called Tc, इसको हम बोलते हैं, क्यूरीज तेंपरेचर, at some temperature, on increasing temperature बढ़ाते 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 एक टाइम ऐसा समय आया, कि ferromagnetic material की magnetic property इतनी कम हो गई, कि वो paramagnetic लगने लगा, उसकी सारी property paramagnetic material की हो गई, और ऐसे temperature को हम बोलते हैं, क्यूरीज तेंपरेचर, this temperature is called क्यूरीज तेंपरेचर, it is different for different material, it is different for different material, for example, iron के लिए क्यूरीज तेंपरेचर हमने देखा, तो iron के लिए Tc की value है, 1043 Kelvin, अलग-अलग material के लिए, अलग-अलग value है, after Curie's temperature, material becomes, बोलो क्या, paramagnetic, and now, and now, अब यह सुच, इसके बाद भी आप temperature बढ़ाते चाओ, suppose आपका दिल नहीं भड़ा, उसकी जान ही निकाल लिए, अपरेचारा बढ़िया, इसके बाद भी आपने उसकी जान नहीं छोड़ी, और टेम्प्रेचर बढ़ा रहे हो, और टेम्प्रेचर बढ़ा होगी, तो क्या होगा, डाम्ग्रेटिक बन जाएगा, कह सकते हो, देमे देमे उसकी प्रोपर्टी और खराब होने लगेगी, यानि उसकी सस्पेक्टिबिलिटी और काम होने लगेगी, So, after Q-East Temperature, material becomes paramagnetic, Now, on increasing temperature, ये होगा, जीटा is equal to C upon T minus Tc, वेर, T is greater than Tc, समझाते हैं, जीटा magnetic suspectability, T, अब जो आप temperature लगा रहे हैं, जो की Tc से डेफिनिटी बढ़ा है, C Q-Response टेंट, मानलो, हाई रेलोकेस ले, 1043 Kelvin पार हो गया, अब आप पहुज गए, इसको थोड़े प्ले हजार मानते हैं, थोड़ा calculation आजान असान रहे हैं, मानलो, आप 1100 पहुज गए, तो 1100 minus 1000, 100, मानलो, आप 1200 पहे कहे, 1200 minus 1000, 200, आप 1500, 1500 minus 1000, 500, जैसे जैसे ये बढ़ता जाएगा ना difference, जीटा और बढ़ता जाएगा, बात क्लियर हो रहे होगे, कि यह क्या, यह को Curie's law है in another form, Curie's law in another form, बट इसको आप Curie's law exactly नहीं बोलते हो, Curie's law बोलते है, pure paramagnetic substance के लिए, क्या यह pure paramagnetic substance है, यह fake paramagnetic है, यह ferromagnetic था, temperature इतना हाई होगा कि बेचारा paramagnetic तरह behave करा है, इसके हालाच इतने खराब है, कि यह paramagnetic बन गया, तो किसने किया तुमने, अभी तुम अभा temperature बढ़ा होगे, तो इसका जीटा और हीलेगा इस relation से, यह temperature बढ़ते जाओ, जीटा कम होता चाहिए, clear है, तो यहाँ पे ferromagnetism भी खतम होता है, और यह topic entirely समात होता है, अब इसमें बच्चा है, छोटा सा topic, hysteresis curve, तो उसको ही पढ़ेंगे अगले lecture में, पढ़ाई करते रहें, all the very best.